Mission Shikshan Samvad के पढ़ाई से प्रतियोगिता तक की सीरीज में प्राथमिक स्तर के प्रश्नोत्तरी विशेषांक छः में गणित विषय के प्रकरण गणितीय संक्रियाएँ भाग दो में आज हम कुछ प्रश्नों की चर्चा करेंगे। इसमें प्रथम प्रश्न है कि एक विद्यालय में 725 लड़के और पाँच लड़कियाँ पढ़ते हैं, बताइए विद्यालय में कुल कितने बच्चे पढ़ते हैं। तो कुल बच्चों की संख्या निकालने के लिए लड़कों की संख्या में लड़कियों की संख्या जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा पाँच में तीन जोड़ेंगे हो जाएगा आठ, और चार में दो जोड़ेंगे छः, और सात में पाँच जोड़ेंगे बारह, तो ये हो जाएगा एक हज़ार दो सौ अड़सठ। और ये हमारा उत्तर एक हज़ार दो सौ अड़सठ सी वाला है, इसलिए आंसर सी जो है पहले का करेक्ट आंसर हो गया। फिर प्रश्न संख्या दो है। प्रश्न संख्या दो में कह रहा है 341 और एक सौ चौरानवे का अंतर ज्ञात कीजिए। तो हम क्या करेंगे, अंतर ज्ञात करने के लिए 341 में से हम घटा देंगे एक सौ चौरानवे, एक सौ चौरानवे घटा देंगे, माइनस कर देंगे। एक में से चार नहीं जाएगा, एक हासिल लेगा तो ग्यारह होगा, ग्यारह में से चार गया सात, यहाँ तीन बचा था, तीन में एक हासिल लेगा, तेरह में से नौ गया चार, और यहाँ पे दो बचा था, दो में से एक गया एक, तो एक सौ सैंतालीस। तो इसका अंतर जो होगा एक सौ सैंतालीस होगा। आंसर बी हमारा क्या है, करेक्ट है। अब प्रश्न संख्या तीन की बात करते हैं। प्रश्न संख्या तीन में कह रहा है यदि गुण सोलह हो और गुणज एक सौ इक्यावन तो गुणनफल क्या होगा। तो हम क्या करेंगे, एक सौ इक्यावन में सोलह से गुणा कर देंगे। एक सौ इक्यावन में सोलह से क्या करेंगे, गुणा कर देंगे, वही गुणनफल आ जाएगा। गुणे गुणे गुण गुणज बराबर होता है गुणनफल, गुणे गुणे गुणक बराबर गुणनफल होता है। तो ये हो जाएगा सोलह एक कम सोलह का छः, हाथ में लगा एक, सोलह पंजे अस्सी और एक इक्यासी का एक, हाथ में लगा आठ, और सोलह एक कम सोलह और आठ चौबीस, यानी दो हज़ार चार सौ सोलह। गुणनफल क्या हो जाएगा, दो हज़ार चार सौ सोलह, यानी ऑप्शन बी इसका भी सही है तीसरे क्वेश्चन का। तो ऑप्शन बी को हम क्या करेंगे, करेक्ट मान देंगे। फिर क्वेश्चन नंबर चार है, 530 में 12 से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा। तो 530 में अगर हम 12 से भाग देते हैं तो देख लेते हैं भाग देके, बारह चौक अड़तालीस, बचा कितना यहाँ पे? तेरह में से आठ गया पाँच, चार में से चार गया ज़ीरो ज़ीरो उतरेगा बारह चौक अड़तालीस, यानी कि हमारे पास शेषफल बचा दो। तो दो शेषफल आएगा और दो शेषफल का आंसर जो है हमारा दे रखा है ऑप्शन ए। तो इसमें उत्तर ए जो है वह करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। निम्न में से अपूर्ण विभाजन बताइए। तो हमारे पास जो पांचवें में ऑप्शन दे रखा है, ध्यान से देखिए, एक दे रखा है सत्रह सौ पचपन भागा बारह, भाग दिया जा रहा है बारह से। ए वाला ऑप्शन ये दिया है। बी वाला ऑप्शन दिया है आपको कि पंद्रह छः दो पाँच, पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस भागा पच्चीस। और सी वाला ऑप्शन है कि दो हज़ार सात सौ पचहत्तर, दो हज़ार सात सौ पचहत्तर भागा पच्चीस। और डी वाला ऑप्शन आपका जो है वो यह है इक्कीस सौ पचहत्तर, मतलब दो हज़ार एक सौ पचहत्तर भागा पाँच। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि ये 25 से पूर्णतः विभाजित हो जाएगा, ये भी 25 से विभाजित हो जाएगा, ये 5 से विभाजित हो जाएगा, क्योंकि इसमें 25 से विभाजित होने के कारण ये है कि यहाँ पे 25 आ रहा है, यहाँ 75 आ रहा है, 25 से विभाजित है और यहाँ पे इकाई के स्थान पे 5 है तो 5 से विभाजित हो जाएगा। सिर्फ यहाँ इकाई पे 5 आने से 12 से पूर्णतः विभाज्य नहीं होगा, तो वह संख्या जो विभाजित नहीं होगी पूर्णतया वह ऑप्शन ए है। तो इसका ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए। सवाल को देखकर ही हम पता कर लिए कि इसका ऑप्शन ए है जो कि इसका करेक्ट ऑप्शन है। फिर क्वेश्चन नंबर छः जो है वह पूछ रहा है कि पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? पाँच गुना होंगे। अंकों की सबसे बड़ी संख्या बराबर होगा एक दो तीन चार पाँच ठो नौ। फिर कह रहा है कि क्या जोड़ा जाए कि वह छह अंकों की सबसे छोटी संख्या बन जाए। तो छह अंक की सबसे छोटी संख्या कौन सी होती है? छह अंक की सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या ये बराबर होगी एक के आगे पाँच ज़ीरो, चार पाँच ज़ीरो। इसमें से हम क्या करें, इसको घटा दें तो एक के आगे एक दो तीन चार पाँच ज़ीरो में से एक दो तीन चार पाँच को नौ घटा देंगे, घटा देंगे तो ये हो जाएगा दस में से नौ गया एक, नौ में से नौ गया ज़ीरो, नौ में से नौ गया ज़ीरो, ज़ीरो ज़ीरो और यहाँ ज़ीरो, यानी कि एक अंतर आया है। और वही एक अंतर यदि जोड़ दिया जाए तो छह अंक की सबसे छोटी संख्या बन जाएगी। यानी कि इसका ऑप्शन बी जो दिया है, एक जोड़ने पर वह छह अंक की सबसे छोटी संख्या बन जाएगी। ये जान लीजिए कि अगर पांच अंक की सबसे बड़ी संख्या दी है और छह अंक की सबसे छोटी संख्या बनानी है तो एक ही जोड़ना पड़ेगा, या छह अंक की सबसे बड़ी संख्या दी है, सात अंक की सबसे छोटी संख्या बनानी है तो भी एक जोड़ने पर ही हमको प्राप्त होगी। वर्कशीट आपको उपलब्ध करा दी गई है, आप उसको देख लेंगे और सवालों को समझकर आसानी से हल कर लेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।